गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका Study IQ Academy में स्वागत है। मैं आज आपके लिए 29 दिसंबर 2018 का करंट अफेयर्स का वीडियो लेके आ गया हूं, जो कि डेली सुबह चार बजे आपको मिल जाती है। तो वीडियो आपके आकर के आप चार बजे इसको विजिट कर ले दोस्तों चैनल को, तो आपको वहाँ चार बजे वीडियो अपलोड मिल जाएगी दोस्तों। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन में। तो आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन होंगे? जो आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन होंगे? तो वो होंगे दोस्तों, वो होंगे विमल जालान। कौन होंगे? विमल जालान। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। तो आपको बता देते हैं कि आरबीआई ने सरकार के परामर्श में से केंद्रीय बैंक के आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा के लिए छह सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। तो कितने सदस्य का गठन किया गया है दोस्तों? उसमें सदस्य कितने? छह सदस्य हैं। आरबीआई के पूर्व गवर्नर जो विमल जालान है, जो आरबीआई के पूर्व गवर्नर है दोस्तों, इस समिति के अध्यक्ष होंगे, ये इस समिति के अध्यक्ष होंगे। यहाँ बात हुई है दोस्तों आरबीआई की। किसकी बात हुई है? आरबीआई की। तो इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, आरबीआई के की स्थापना की गई थी एक अप्रैल 1935 को, और इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? राष्ट्रीयकरण किया गया था दोस्तों एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? मुंबई के अंदर इसका हेडक्वार्टर मैंने कल भी बताया था दोस्तों आपके लिए। प्रथम प्रथम गवर्नर कौन थे? वो थे सर्वासस सर्वासस वान स्मिथ। कौन थे? सर्वासस वान स्मिथ थे दोस्तों। और इसका कार्य क्या होता है आरबीआई का? इसका कार्य होता है साख नियंत्रण करना, विदेशी विनिमय पर नियंत्रण करना और सरकार पे सरकार का द्वारा जो काम किया जाता है उस समय ध्यान रखना बैंक वगैरह में इनमें। तो ये है आपको ध्यान रखना है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बहुत जरूरी याद रखना है, ये बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा रहा है कि आरबीआई के नए गवर्नर कौन बन गए? तो वो बन गए शक्तिकांत दास। इनसे पहले कौन थे? उर्जित आर पटेल थे। तो ये आपको वो भी याद रखना है। इस अभी कौन है प्रेजेंट टाइम में? शक्तिकांत दास। तो ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है दोस्तों। वीडियो के टारगेट रखते हैं लाइक का हंड्रेड, तो आप लाइक जरूर करिए दोस्तों। वीडियो से क्या हमें इंप्रेशन मिलता है वीडियो बनाने का, उससे उत्साह मिलता है जितने लाइक करते हो आप, क्योंकि आपको इससे पता चलता है वीडियो पसंद आ रही है। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले पहले। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, अंटार्कटिका में किसी भी प्रकार की सहायता के बिना सोलो ट्रैक पूरा करने वाला पहला व्यक्ति कौन बन गया है? तो पहला व्यक्ति कौन बन गए? तो दोस्तों वो बन गए हैं कोलिन ओ ब्रेडी, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब बता दें कि आपको यह एक अमेरिकी साहसिक कोलिन ओ ब्रेडी किसी भी प्रकार की सहायता के बिना अंटार्कटिका में एकल ट्रैक पूरा करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं दोस्तों। दोस्तों उन्होंने अंटार्कटिका को पार करने के लिए एक लगभग एक हज़ार मिलियन यानी कि सोलह हज़ार सोलह सौ किलोमीटर का सफ़र तय करने में उन्हें चौवन दिन लगे, फिफ्टी फोर डेज लगे हैं दोस्तों। और वह प्रशांत महासागर के आइस शिल्प पर अंतिम बिंदु पर पहुंचे। रॉस आइस शिल्प पर अंतिम बिंदु पर पहुंचे हैं और प्रशांत महासागर के दोस्तों। तो ये आपको बता देता हूं मैं। इससे पहले क्या था, उन्नीस सौ छियानवे, नाइनटीन नाइन्टी सिक्स, नाइनटीन सेवन में नॉर्वेजियन खोजकर्ता बोर्ड आइसलैंड ने अंटार्कटिका को पहली बार अकेला पार किया था। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपके आने वाले गवर्नमेंट एग्जाम की दृष्टि से। ये सी क्वेश्चन में से आपके एक क्वेश्चन बन सकता है कि अंटार्कटिका में किसी भी प्रकार की सहायता के बिना सोलो ट्रैक पूरा करने वाले पहला व्यक्ति, पहला व्यक्ति कौन बन गए, तो वो बन गए दोस्तों कोलिन ओ ब्रेडी बन गए हैं, यानी कि ऑप्शन आपका सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, नेपाल ने अपने नागरिकों द्वारा भारत में भारतीय मुद्रा खर्च करने पर कितने लाख रुपए तक की मासिक सीमा लागू की है? तो कितने लाख रुपए तक की सीमा लागू की है? तो वो की है एक लाख रुपए, यानी कि ए ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों आपको बता दें कि 25 दिसंबर को अपने नागरिकों द्वारा भारत में खर्च एक लाख मासिक सीमा लगा दी गई है। तो नेपाल ने एक लाख तक की सीमा लगा दी, उससे ज़्यादा खर्च नहीं कर सकते दोस्तों। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड इन सभी में ये क्यों किया गया है? सेविंग अकाउंट को मैनेज करने के लिए किया गया है दोस्तों। नेपाल की बात तो ये तो नेपाल के बारे में बता देता हूँ दोस्तों। नेपाल की राजधानी है काठमांडू और यहाँ की मुद्रा क्या है? नेपाली रुपया। यहाँ की प्रेसिडेंट कौन है दोस्तों? विद्या देवी भंडारी। प्राइम मिनिस्टर है के पी शर्मा ओली। तो ये आपको इतनी सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखनी। अभी हाल ही में 2000 के नोट और 200 के नोट भी बंद कर दिए गए हैं नेपाल के द्वारा, तो वो भी आपको क्या करना है, याद रखना है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। तो अगला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश के लिए नए उच्च न्यायालय के निर्माण के साथ ही देश में कितने उच्च न्यायालय बन गए? तो दोस्तों आपको बता दें तो 25 न्यायालय बन चुके हैं, यानी कि डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाए। आंध्र प्रदेश के नए उच्च न्यायालय के साथ ही 25 देश में उच्च न्यायालय बन गए हैं, हाई कोर्ट बन गए हैं। तो ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जिन्हें 1 जनवरी 2019 से आंध्र प्रदेश के लिए अलग से उच्च न्यायालय के आदेश जारी कर दिए हैं दोस्तों। तो ये आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है। अब आपको बता दें, हैदराबाद में स्थित उच्च न्यायालय अब तेलंगाना का हाई कोर्ट बन जाएगा। जो हैदराबाद में स्थित उच्च न्यायालय है वो ओनली तेलंगाना का बन जाएगा। पहले दोनों का था, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना का, तो अब केवल हैदराबाद का रहेगा। और इसका कार्यभार जो अभी ये उच्च न्यायालय बनेगा, इसका कार्यभार कहाँ से संभाला जाएगा? अमरावती से कार्यभार संभाला जाएगा। तो इसकी आंध्र प्रदेश की राजधानी भी ये हो जाएगी अमरावती थोड़े दिनों बाद, ये आपको पता रखना है दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है आपके लिए। अगला क्वेश्चन है, किसे छब्बीस जनवरी दिसंबर सॉरी छब्बीस दिसंबर 2018 को औपचारिक रूप से ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया? तो किसे शामिल किया गया दोस्तों? ये ऑस्ट्रेलिया जो पूर्व कप्तान है रिकी पोंटिंग, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगी, जो कि पिक्चर दिख रही है आपको, इसे शामिल किया गया है। और साथ ही में पहले इस किसको किया गया था, अपने देश के क्रिकेटर, तो उनको भी शामिल किया गया था इसमें, तो ये भी आपको याद रखना है। राहुल द्रविड़ जी के साथ इसको शामिल किया गया था। तो आपको बता दें, ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान 25 दिसंबर रिकी पोंटिंग को औपचारिक रूप से आईसीसी क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है दोस्तों, तो ये आपको याद रखना है। ये जो ये किया गया है इसका नंबर है 25 ऑस्ट्रेलिया में, इससे पहले 24 को दे दिया गया है दोस्तों हॉल ऑफ फेम का अवार्ड। तो अब आपको बता दें, यहाँ बात हुई है आईसीसी की, किसकी बात हुई है? आईसीसी की। तो इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों इंटरनेशनल काउंसिल, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है दुबई के अंदर। इसके चेयरमैन कौन है दोस्तों आईसीसी के? तो वो है शशांक मनोहर, तो यह भी आपका याद रखना है। और सीईओ कौन है? दुबई रिच रिचर्डसन, रिच दुबई रिचर्डसन है इसके, डेव रिचर्डसन, तो ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। मैंने जो भी इतने सारे फैक्ट आपके लिए बताए, इसीलिए बता मैं डेली ऐसे ही बताता रहता हूँ दोस्तों हर वीडियो में। तो हमारे द्वारा बनाए गए डेली करंट अफेयर्स की 2-3 महीने से लगातार बना रहा हूँ दोस्तों मैं, तो उनको भी आप जा करके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हो। अलग अलग महीने के हिसाब से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है दोस्तों। हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा किसे चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों वह सम्मानित किया गया है एन बीरेन सिंह, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। आपको बता दें कि मणिपुर के सीएम कौन है? मणिपुर के एन, एन बीरेन सिंह जो मणिपुर के सीएम है दोस्तों, 26 दिसंबर को उन्हें पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। तो ये इतनी सारी आपको डिटेल याद नहीं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों एन बीरेन सिंह को, जो कि मणिपुर के मुख्यमंत्री है। उन्होंने पूर्व उत्तर राज्य में शास शासत में परिवर्तन करने, शासन में परिवर्तन करने के लिए, सॉरी, शासन में परिवर्तन करने लाने के लिए उनके अनुकरणीय नेतृत्व के लिए सम्मानित किया गया है। और इस पुरस्कार के चयन निर्यात्मक कौन कौन थे? भारत के नेतृत्व में पूर्व मुख्य न्यायाधीश केजरीवाल कृष्णन और सुप्रीम कोर्ट के पूर्व उप न्यायाधीश सुधा मिश्रा ने किया है। इसका चयन किसने किया है? तो वो किया है मुख्य न्यायाधीश, पूर्व मुख्य न्यायाधीश केजरीवाल कृष्णन और सुप्रीम कोर्ट के उपाध्यक्ष उप न्यायाधीश कौन थे? कृष्ण सुधा मिश्रा ने इसका चयन किया है। अब यहाँ एक भूपेश बघेल, ये है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, नीतीश ये बिहार के, सर्बानंद सोनोवाल ये कहाँ के? छत्तीसगढ़ के, ए सॉरी दोस्तों असम के मुख्यमंत्री। तो इतनी सारी आपको डिटेल मैंने बता दी है साथ में। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है आपका, हाल ही में बाल देखभाल संस्था मुन्ना सी आई, दोस्तों यहाँ मुन्ना नहीं है, सी आई आई, मुझे मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख रही है सी आई आई दोस्तों सॉरी, का नया नाम बदलकर जगन्नाथ आश्रम रखने की घोषणा किस राज्य ने की है? तो किस राज्य ने की है? तो वो की है हरियाणा, यानी कि ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ बात हुई है इसके बारे में, तो यहाँ इसके बारे में जान लेते हैं। जो अनाथ बच्चे होते हैं या जो ऐसे बच्चे होते हैं जिनकी देखभाल उनके माता पिता नहीं करते, यानी कि जो खो जाते हैं, उनके लिए देखभाल संस्था बनी हुई है कहाँ पर? हरियाणा में। उसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? उसका नाम बदलकर कर दिया गया जगन्नाथ आश्रम रखने की अभी हाल ही में हरियाणा द्वारा घोषणा की गई है दोस्तों। तो ये इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। यहाँ बात हुई हरियाणा की, तो हरियाणा के बारे में जान लेते हैं अपन। तो ये है हरियाणा। तो हरियाणा की स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। इसकी राजधानी है चंडीगढ़। चंडीगढ़ साथ में पंजाब की भी राजधानी है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर। यहाँ के राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य। लोक नृत्य धमाल, मंजीरा, खेड़ा, सुहाग, घोड़ी। राष्ट्रीय पार्क कौन कौन से? कलेश्वर राष्ट्रीय पार्क, सुल्तानपुर राष्ट्रीय पार्क। पक्षी एवं वन्यजीव अभ्यारण्य कलेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य, वीर शिकारगाह वन्यजीव अभ्यारण्य, बांध है कौशल्या बांध जो कि कौशल्या नदी पे बना हुआ है, हथिनी कुंड बांध जो कि यमुना नदी पे बना है। टोटल जिले बाईस, लोकसभा सीटें दस, राज्यसभा सीटें पाँच। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन में दोस्तों। अगला क्वेश्चन ये रहा दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन। हाल ही में तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया? जो आपको ये पिक्चर दी कि इसी को किया गया। तो इनका क्या नाम है? इनका नाम है मंजू मेहता, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ बता दें कि आपको मोम ये कौन है, इसी को इसको सम्मानित किया गया है दोस्तों। किसे? मंजू मेहता को हाल ही में तानसेन से सम्मानित किया गया है। तो ये आपको याद रखना है। जो आपको दो ऊपर नाम दिख रहे हैं ये दोनों, इन्हीं को मैंने कल भी बात की थी इनके बारे में कौन सा पुरस्कार दिया गया है दोस्तों, इनको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखो, बताओ जल्दी। तो उसको किया गया था, इन दोनों को मोहम्मद रफ़ी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जो ये मंजू मेहता है ये क्या है? सितार वादक। ये आपको फोटो दिख रही है तो ये क्या है? एक सितार वादक है दोस्तों, तो इनको सम्मानित किया गया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री तीन दिन की भारत की यात्रा पर आए? जो ये प्रधानमंत्री है ये मतलब कहाँ के हैं? भूटान के, यानी कि ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। तीन दिन की यात्रा में कौन आए, कौन से देश के प्रधानमंत्री आए? तो वो आए भूटान के प्रधानमंत्री।
अब यहाँ भूटान की बात है तो भूटान के बारे में जान लेते हैं। इसकी राजधानी है टिम्बू, टिम्पू यहाँ की राजधानी है दोस्तों। प्राइम मिनिस्टर लोटान सेरेंग, कौन है जिसका नाम क्या है? लोटान सेरेंग। अलग अलग उच्चारण नाम होते हैं दोस्तों इनका अजीब सा, तो आपको याद कर लेना है ये। आज का कल का क्वेश्चन ऑफ डे था जिसका मैंने क्वेश्चन पूछा था, उसका राइट आंसर बता देता हूँ। हर वर्ष सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है 25 दिसंबर को, यानी कि आपका 25 दिसंबर बी डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। कल वाले क्वेश्चन मैंने पूछा था। जो भी इसके वीडियो का लास्ट में आंसर देता है उसका नाम मैं वीडियो के अंत में जरूर लेता हूं दोस्तों। तो बहुत सारे बच्चों ने क्या इसका राइट आंसर दिया था। चलते हैं अगर आज के क्वेश्चन ऑफ डे, इसका राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना है। हाल ही में भारत ने किस देश में 4 बार पोर्ट के संचालन का कार्यभार संभाला है? तो किस देश ने संभाला है दोस्तों ये? तो ये संभाला है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा, आपको बताना है, फ्रांस, ईरान, ब्राजील, इनमें से कोई नहीं। तो आपको इसका राइट आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में लिखना है। वीडियो कैसी लगी दोस्तों जरूर कमेंट करके बताइए हमें। अगली वीडियो में मिलते हैं, जब तक take care, have a nice day from my side.